हाई वीवर्स मैं हूँ आपका होस्ट अबुहरा और आप देख रहे हैं गिफ्ट फार यू यूट्यूब चैनल तो फ्रेंड्स अगर आप अपनी वीडियो का फाइल साइज कम करना चाहते हैं बगहर क्वाल्टी खराब किये और अपनी मर्जी के मताबग फाइल का साइज रखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास तक ज़रूर देखिए क्योंकर इस वीडियो में आपको एक ऐसे हैं और आपकी वीडियो को में हञाएगर करेगा 100% और उसकी क्लओ को भी लूस नहीं परिटर्द भी करेगा। और फाइल साइज सिद्द हैं मृची के अपनी मर्जी के मताबग अटाबग करके कम कर सकते हैं एक उडल साइज स किश्ग पहले हैं पहले वीडियो बनाई थी यह है कि वीडियो को कम्प्रेस करता है उसकी क्वाल्टी को खराब किया बगार, लेकिन बहुत सारे दोस्तों का कुमेंट्स आ रहे थे कि भाई जो है यह हैंडब्रेक है यह क्वाल्टी को खराब नहीं करता है लेकिन जो MP फाइल साइज है उसको कम करने की बजाए बढ़ा देता है यह नहीं कि ज्यादा कर देता है अगर 100 फाइल का साइज है तो उसको 100 से 200 ले जाएगा या उससे भी ज्यादा आगे ले जाएगा लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको जो सौफ़वेर के बारे मैं बताने वाला हूँ यह बहुत ही अमेजिंग सोफ़वेर है औ इसके अंदर एड़ करने की जुरूरत नहीं है ना इसका को की है ठीक है और ना इसको भाइ करना पड़ता है और बिल्कुल छोटा सा सौफ़वेर है 10 MB का सौफ़वेर है तो दोस्तो आप इस वीडियो को लास तक जुरूर देखिए इस वीडियो को देखने के बाद आपक इस वीडियो को देख रहे हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आईकॉन पर भी क्लिक कर लीजिए हमारी आने वाली तमाम लेटेस्ट अपडेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहेंगी औ और आप सबसे पहले देख सकते हैं तो चलिए आज के आप अपने टोपिक की तरफ बढ़ते हैं तो फ्रेंड्स मैं आ जाता हूँ गूगल में यहाँ पर हमको सर्च करना है वीडियो कंप्रेसर फ्री वीडियो कंप्रेसर ठीक है मैंने यहाँ पर सर्च की है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आचुका है फ्री वीडियो कंप्रेसर और सबसे पहली जो है इसकी वेब साइट है ओफिशली वेब साइट है www.freevideocompressor.com और आपने सबसे पहले जो है यह आपके पास रिजल्ट आएगा इस पर आपने क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यह साफ्विर का आइकॉन है और यहाँ से आप इसको डाउलोड कर सकते हैं और यह इसका स्क्रीन शोट है अगर आप इसके बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो यहां पर आप इसकी देख सकते हैं इसके अंदर तकरीबन तमाम ही जो है फार्मिट को यह एकसेट कर लेता है अपने अंदर तो डाउलोड करने के लिए आप यहां पर क्लिक करें connecting download location please wait यहां पर आपने थोड़ी देर वेट करना है और उसके बाद यहां पर free video compressor पर आपने क्लिक कर देना है यहां पर यह देख रहे हैं यहां पर start download पर आप क्लिक करेंगे तो आपका यह software इंस्टाल हो जाएगा यह और installing भी बहुत ही असान है जैसे आप हैंड ब्रेक की है आपने installing का उसी तर आपने इसकी भी करनी है तो मेरे पास already जो है पहले से ही तो मैं इसको कट कर देता हूँ तो अब मैं आपको ले चलता हूँ आपने desktop पर तो यहां पर आप देख सकते हैं यह है जो software हमने download किया और यह है handbrake जो मेरे पास पहले से ही था और मैं handbrake को open करता हूँ handbrake के अंदर यहां पर आपको folder और यह फाइल सेलेक्ट करनी होती है जो भी आपने करनी हो ठीक है और इसके अंदर आपको काफी ज्यादा जो है setting करनी पड़ती है इसकी और बहुत सी जो इसकी setting करने के बाद पिर भी यह problem आ जाती है और यह जो software में आपको बताने वाला हूँ यह बिलकुल ही आपकी जो file होगी उसकी file size bit rate video format audio format हर चीज को weight और height को select करके आपकी video को compress कर देगा okay दोस्तों तो आपको मैं सबसे पहले video चेक कर वा देता हूँ यह है मेरे पास ultra HD video ठीक है और इसका 148 MB file size है अभी मैं इसको play करके दिखा देता हूँ का इसका result कैसा है तो दोस्तों आप दे सकते हैं कि यह ultra HD video है यह कोई arm HD video नहीं है यह फिर HD video नहीं है यह ultra HD video है इसको compress करूँगा और इसका resolution result बिलकुल काम नहीं होगा और file size आपकी मर्जी के मताब काम हो सकती है तो मैं इस software को open करता हूँ open करने के बाद यहां आपने open पर click करना है और यह मेरी desktop पर जो है file पड़ी है मैं इसको select कर लेता हूँ और just यह open पर click कर देता हूँ और अब आप यहां पर देख सकते हैं के इसका file size जो है इसने बता दी 148 MB है bit rate है video format audio format or duration इसकी जो है video bit rate audio bit rate और height weight जो है सब कुछ बता दी इसने तो आपको कुछ नहीं करना इसके अंदर और कोई setting नहीं करना है यहां पर सिर्फ आपको जो है इसकी video size जो है वो select करना है कि आपकिस size में इसको compress करना चाहते हैं यहां पर आपको बहुत सारे size मिल जाते है 100 पर करेंगे तो 140 MB की रहेगी अगर 90 पर करते है 130 MB रहेगी और य क्लिक कर लेता हूं 29 MB की जो यह फाइल होगी और बगएर quality को लूज की है तो यहां पर मैं इसको select कर लेता हूं उसके बाद compressor पर click करेंगे तो यह कह रहा है कि आप अपनी video को कहां पर select करना चाहते हैं तो चलिए मैं डिस्क टॉप पर है इसको कर लेता हूं और इसका जो है नेम मैं change कर देता हूं यहां पर मैंने name इसका select कर लिया gift for you आप यहां पर देख सकते हैं और उसके बाद आपने save कर देना है और save करने के बाद yes कर देना है और यह progress इसका शुरू हो जाएगा तो थोड़ा time लगेगा उसके बाद यह file जो है complete हो जाएगी तो विवर्स आपने देखा के हमारी जो है रेंडरिंग कम्प्लीट हो चुकी है तो next मैं आपको जो दिखाने वाला हूं आप इसको देखकर एक बात जरूर कहेंगे कि सर तुसी great हो तोबा कबूल करो तो friends हमारी वीडियो रेंडर हो चुकी है और यह है हमारी gift for you के नाम से और पहली वीडियो है जह हो यह है ultra HD और यह है gift for you सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूं इसकी property में जाकर यहां पर आप देख सकते है 28 MB की सिरफ 28 MB की यह हो चुकी है और यह जो हमारी वीडियो थी यह 148 MB की थी और यह 20 MB की है अब मैं आपको इसको प्ले करके दिखा देता हूं आप इसका जो है वो चेक कर लें क्या वो कम तो नहीं हुआ तो प्ले करता हूं मैं ओके फ्रेंड्स तो आपने देख ही लिया है कि यह है इस software का कमाल आप इसको देखाए कर हैंडब्रे को भूल जाएंगे क्योंकि यह software बहुत ही जबर्दस है यह हमारी 4K वीडियो थी जो इसने compress की और without lose quality की है और 148 MB की जो फाइल थी उसको 48 MB में इसने convert कर दिया है अपनी वीडियो अपलोड करते हैं उनका काया था कि हमारी जो वीडियो हम जो screen record करते हैं या फिर हम कैमरे के साथ अपनी वीडियो बनाते हैं जैसे भी तो उसका काफी ज़्यादा जो है उसका file size हो जाता था अपलोड करने भी कुछ प्राब्लम आते थी इंटरनेट quality जो ह अच्छी ना होने की मज़ा से और उसके बाद जो है अगर अपलोड होने के बाद हमारा कोई वीडियो को वीडियो को वीडियो करता था तो उसको भी काफी परिशानी होती थी rendering होने में वीडियो काफी ज़्यादा time लेती थी play होने में तो इसलिए मैं आपको बता रहा हू आप इस software का इस्तमाल कीजिए और अपनी वीडियो को अपलोड कीजिए कम जो है size में और बेहतरी quality में और उसके बाद अपने वीवर जो को उनको एक्टिव कीजिए अपने चैनल पर तो दोस्तो हमारी आज की वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी तो लाइक subscribe तो जरूर कीजिए हमारे चैनल को तो आप हमारी इस वीडियो को social media पर अपने दोस्तों तक भी जो है share कीजिए आप जहां पर भी online होते हैं Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram अपने दोस्तों तक इस वीडियो को share कीजिए ताके वो दोस्त आपके भी इस हमारी वीडियो को देकर फायदा उठा सके तो हमारी तमाम लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए फिर बिलते हैं next वीडियो में thanks for watching सबी दोस्तों का बहुत बहुत शुकरिया इस वीडियो को view करने के लिए